हेलो फ्रेंड्स, आज के इस लेक्चर में हम देखेंगे hasse diagram के कुछ एग्जांपल्स कि कैसे हमारे पास कोई relation है या कोई क्वेश्चन हमारे पास गिवन है तो उसका डायरेक्टली हम hasse diagram बना सकते हैं। प्रीवियस लेक्चर में हमने देखा है step by step, मीन्स कोई हमें example या कोई क्वेश्चन हमें गिवन है तो उसका कैसे हमने relation बनाया, फिर उस relation से कैसे हमने उसका डायग्राफ बनाया और step by step करके हमने क्या बनाया, hasse diagram. तो यहाँ हम क्या देखेंगे, डायरेक्टली हम hasse diagram बनाएंगे किसी भी क्वेश्चन का। तो जो हमें प्रीवियस लेक्चर है, जो प्रीवियस वीडियो है, उसका लिंक भी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो इस वीडियो से पहले वो वीडियो एक बार ज़रूर देख लीजिए ताकि आपका hasse diagram अच्छे से क्लियर हो जाए। तो hasse diagram बनाने से पहले आपके पास एक दो चीज़ें आपके पास मस्ट है जो आपके पास आनी चाहिए। पहली चीज़ कि hasse diagram में कभी भी आपके पास हॉरिजॉन्टल लाइन नहीं होगा। क्या नहीं होगा आपके पास hasse diagram में कभी भी हॉरिजॉन्टल लाइन नहीं होगा। Let suppose ये वन है टू है और हॉरिजॉन्टल लाइन क्यों नहीं होगा, let suppose ये है आपके पास। तो इस हॉरिजॉन्टल लाइन का मीन्स क्या है कि आपका जो relation है, relation के अंदर आपके पास जो पेयर होगा वन कॉमा टू भी होगा और टू कॉमा वन भी होगा। कोई भी अगर आपके पास relation है तो उसमें बहुत सारे आपके पास पेयर हैं, अगर हॉरिजॉन्टल लाइन बना दिया गया तो इसका मीन्स है उस relation के अंदर वन कॉमा टू भी होगा, टू कॉमा वन भी होगा। ठीक है, तो आपको पता है कि हम क्या बोलते हैं, hasse diagram किसका बनाते हैं, हमेशा partial order relation का बनाते हैं। किसका, जो relation क्या होता है हमेशा partial order relation. जो partial order relation का मीन्स वो तीनों की तीनों कंडीशन सेटिस्फाई करता होगा, that is आपके पास रिफ्लेक्सिव, एंटीसिमेट्रिक और ट्रांजिटिव। ठीक है, तो अगर मेरे पास ये वाला पेयर हुआ तो इसका मीन्स क्या है, एंटीसिमेट्रिक क्या बोलता है, अगर आपके पेयर में relation में ए कॉमा बी है एंड बी कॉमा ए भी है तब ए इक्वल्स टू बी होना चाहिए। ठीक है, यहाँ देखिए ए बी है मीन्स वन टू है तो टू वन है कि या नहीं है, तो टू वन भी है, तो वन टू है, टू वन भी है, but one is not equal to two. अगर आपके पास ये पेयर अगर आपके पास आ गए relation के अंदर तो इसका मीन्स क्या है कि वो relation आपके पास एंटीसिमेट्रिक नहीं होगा। जब एंटीसिमेट्रिक ही नहीं होगा तो वो आपके पास partial order relation नहीं होगा, तो उसका हम hasse diagram नहीं बना पाएंगे। इसीलिए कोई भी hasse diagram होता है कभी भी उस उसमें क्या होगा, आपके पास हॉरिजॉन्टल लाइन नहीं होगी। पहली ये चीज़। दूसरी ये चीज़, हमेशा जो relation होंगे hasse diagram में वो नीचे से ऊपर मीन्स बॉटम टू अप होगा। मीन्स अगर मैं बोलूँ कि ये आपके पास लाइन है या ये आपके पास कोई भी है, अगर ये वन टू है, ये वन टू है, तो मीन्स आपका जो relation है, relation के अंदर जो आपके पास एलिमेंट होंगे वो क्या होंगे, वन और टू। ठीक है, वो कैसे भी हो जाए, आप डायरेक्टली हो आपके पास वर्टिकल या आपके पास ऐसे हो, कैसा भी हो, आपके पास जो relation होगा वन से टू की तरफ होगा। मैं इसमें टू कॉमा वन जो relation है वो आपके पास नहीं लिख सकता, जो पेयर है मैं टू कॉमा वन नहीं लिख सकता हमेशा। इसका मतलब क्या हुआ, relation क्या है वन से टू। और अगर मैं डायरेक्टली खाली इसी की बात करूँ कि ये है या ये है, तो इसका मीन्स क्या है, आपके पास जो relation है उसमें कौन कौन से एलिमेंट्स होंगे, वन है टू के साथ रिलेटेड, वन वन के साथ खुद भी रिलेटेड है, और टू टू के साथ खुद भी रिलेटेड है, ठीक है। तो ये मैंने आपके पास प्रीवियस लेक्चर में आपको बताया था कि कैसे ये अपने साथ खुद रिलेटेड है, स्टेप बाय स्टेप हमने hasse diagram बनाया था, तो एक बार जरूर देख लीजिएगा उस वीडियो को। तो आइए यहाँ पे हम देखते हैं कि डायरेक्टली hasse diagram कैसे बनाते हैं। एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट देखते हैं, ठीक है। हमारे पास क्वेश्चन है वन टू थ्री फोर और लेस देन एंड इक्वल टू, ठीक है। अब इसका बनाना है hasse diagram. तो hasse diagram बनाने से पहले हमें क्या चाहिए, उसमें आपके पास एलिमेंट्स होने चाहिए। अब एलिमेंट क्या क्या है, हमको गिवन है एलिमेंट वन टू थ्री फोर, ठीक है। लेकिन hasse diagram के लिए हमारे पास एलिमेंट तो हो गए, अब relation भी चाहिए कि कौन किसके साथ कनेक्टेड है। तो relation आपके पास कैसे होगा, यहाँ पे आपके पास दिया हुआ है less than and equal to, means जो भी relation के अंदर जो पेयर होगा ए कॉमा बी, उसमें a is less than and equal to b होना चाहिए। मीन जो पहला एलिमेंट, पेयर का जो पहला एलिमेंट होगा वो छोटा होगा दूसरे एलिमेंट से, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। अगर मैं बोलूँगा पहला एलिमेंट लेता हूँ वन, तो दूसरा एलिमेंट क्या क्या हो सकते हैं, वन भी हो सकता है, इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है, क्यों, क्योंकि लेस देन भी है और इक्वल टू, तो one is equal to two, one comma two भी हो सकता है, वन कॉमा थ्री भी हो सकता है एंड वन कॉमा फोर भी हो सकता है, ये सारे हो सकते हैं। अगर मैं बोलूँ कि टू कॉमा वन हो सकता है, नहीं हो सकता, two is greater than one जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं कर रहा, तो टू कॉमा वन नहीं होगा। क्या होगा, two comma two, two comma three, two comma four. वैसे ही three comma three, three comma four और लास्ट क्या होगा, फोर कॉमा फोर। तो ये क्या बन गया आपके पास relation. ये आपके पास क्वेश्चन था, इसका हमने आपके पास एक सेट निकाला और उसका क्या निकाला, relation. अब इस relation का डायरेक्टली हम क्या बनाएंगे आपके पास hasse diagram, ठीक है। और बाकी जो दो क्वेश्चन है आपके पास सेकंड एंड थर्ड, उसका बिना relation निकाले ही हम डायरेक्टली hasse diagram भी बनाएंगे, ठीक है। अब hasse diagram कैसे बनेगा, नॉर्मली सबसे छोटा एलिमेंट क्या है जो सबके साथ आपके पास रिलेट रिलेट कर रहा है और सबसे आपके पास छोटा है, दैट इज वन। तो हमने यहाँ क्या कर लिया आपके पास वन, क्या आपके पास यहाँ क्या हो गया आपके पास वन, ठीक है। मैं आपके पास वन कॉमा फोर यहाँ पे लिख देते हैं, ठीक है। अब इससे जो बड़ा एलिमेंट है वो क्या आपके पास टू, तो नॉर्मली ये क्या कर दिया मैंने आपके पास टू, ठीक है। इसका मीन्स क्या है कि वन रिलेट कर रहा है टू के साथ, जो पेयर बनेगा इसका मीन्स क्या है वन कॉमा टू, ठीक है। और मैंने क्या बोला था, हर एक एलिमेंट खुद के साथ भी रिलेट होता है। क्यों होता है, क्योंकि आपके पास ये ये जो relation है, एक्चुअली ये relation कौन सा होता है, partial order relation. और partial order relation है तो इसमें वो तीनों की तीनों प्रॉपर्टीज़ भी होल्ड होती है, that is reflexive, anti symmetric और ट्रांजिटिव, ये तीनों की तीनों प्रॉपर्टी होल्ड होती है। तो वन का वन के साथ भी relation होगा, जो हमारे पास रिफ्लेक्सिव प्रॉपर्टी बोलती है, ठीक है। ये हो गया, ठीक है। अब हो गया आपके पास थ्री, तो थ्री क्या हो सकता है डायरेक्टली आपके पास ऐसे, ठीक है। तो इससे क्या हुआ कि वन आपका टू से रिलेटेड है, टू आपके पास थ्री से रिलेटेड है, और हो गया आपके पास लास्ट क्या हो गया आपके पास फोर, ये हो गया एलिमेंट, ठीक है। तो ये क्या बन गया इसका डायरेक्टली hasse diagram, क्या बन गया hasse diagram. अब देखें कि ये hasse diagram ये सारे के सारे relation के अंदर जो पेयर है सबको सब कुछ है या नहीं है। देखिए वन खुद वन के साथ रिलेट होता है तो मीन्स वन कॉमा वन होगा, टू खुद के साथ रिलेट होता है two comma two, three comma three, four comma four. तो देखिए one comma one, two comma two, three comma three, four comma four, ठीक है। अब देखिए वन टू के साथ रिलेटेड है, ये हो गया, टू थ्री के साथ रिलेटेड है, ये हो गया, थ्री फोर के साथ रिलेटेड है, ये हो गया, ठीक है। अब क्या होता है आपके पास इसमें ये relation अगर पार्शियल ऑर्डर है तो मीन्स ट्रांजिटिविटी भी होती है। तो मीन्स अगर वन टू के साथ रिलेटेड है, टू थ्री के साथ रिलेटेड है, तो इसका मीन्स क्या हो गया, वन भी थ्री के साथ रिलेट है, ये हो गया। वन टू के साथ रिलेटेड है, टू थ्री के साथ है, थ्री फोर के साथ है, तो इसका मीन्स क्या हो गया, वन भी फोर के साथ हो गया, ये भी हो गया। अब देखिए टू थ्री के साथ है, थ्री फोर के साथ है, तो इसका मीन्स क्या हुआ कि टू भी फोर के साथ रिलेट है, ये भी हो गया, सारे के सारे पेयर हो गए, ठीक है। तो ये क्या बन गया इसका आपके पास hasse diagram. तो बहुत ही ईजी है, आपके पास कोई भी एग्जांपल हो, कोई भी क्वेश्चन हो, आप डायरेक्टली उसका hasse diagram निकाल सकते हैं। मेन है आपके पास उसका relation आना चाहिए, ठीक है। relation हम आपके पास कुछ भी कंडीशन हो सकती है, जैसे less than equal to divide, कुछ भी आपके पास कंडीशन गिवन हो सकती है, ठीक है। अब देखते हैं सेकंड और थर्ड, उसमें क्या करेंगे हम बिना relation के, आप क्या कर सकते हैं बिना relation के भी hasse diagram बना सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं आपके पास सेकंड क्वेश्चन। सेकंड में आपके पास क्या है, डी ट्वेल्व और जो कंडीशन है आपके पास डिवाइड का है। अब आपके पास ये तो होना चाहिए आपके पास कि एलिमेंट्स क्या होने चाहिए, ये तो मस्ट है आपके पास कि जो सेट होगा सेट क्या होना चाहिए, तभी तो आप hasse diagram बनाएंगे। तो सेट में आपके पास कैसे आएगा, डी ट्वेल्व का मीन्स है आपके पास ट्वेल्व को कौन कौन से एलिमेंट डिवाइड कर सकते हैं, मीन्स ट्वेल्व के डिवीजन, मीन्स ट्वेल्व को कौन कौन से एलिमेंट डिवाइड कर सकते हैं और मैक्सिमम कहाँ तक जाएंगे वो ट्वेल्व तक। ये जो पार्ट है डिवीजन वाला ये बाद में आएगा। ये कब लगता है, जब आपके पास सेट बन जाता है, सेट के बाद आपका relation बनाने में ये वाला पार्ट आता है, सेकंड वाला पार्ट। अभी ये वाला पार्ट देख रहे हैं तो सेट के अंदर कौन कौन से एलिमेंट होंगे जो ट्वेल्व को डिवाइड कर सकते हैं। तो वन कर सकता है ट्वेल्व को डिवाइड कर सकता है, टू भी कर सकता है, थ्री भी ट्वेल्व को डिवाइड कर सकता है, फोर भी ट्वेल्व को डिवाइड कर सकता है। क्या फाइव ट्वेल्व ट्वेल्व को डिवाइड कर सकता है? नहीं, फाइव ट्वेल्व को डिवाइड नहीं कर सकता, तो ये एलिमेंट नहीं आएगा। सिक्स कर सकता है, सेवन सेवन नहीं कर सकता, एट नाइन टेन इलेवन ये कोई नहीं कर सकते, और लास्ट में ट्वेल्व, क्या ट्वेल्व ट्वेल्व को डिवाइड कर सकता है? कर सकता है। तो ये बन गया आपके पास सेट, ठीक है। ये डी ट्वेल्व का ये आपके पास हो गया सेट। वैसे आपके पास कभी कभी क्वेश्चंस में आपके पास क्या जाते हैं, D twenty four, D thirty, D fifty, ऐसे आपके पास बहुत सारे आपके पास क्वेश्चंस में आते हैं, ठीक है। तो आपके पास जो relation होगा, relation बहुत ही बड़ा बनेगा। कैसे बनेगा आपके पास, relation में बना नहीं रहा, आपके पास डायरेक्टली हम क्या करेंगे इसका hasse diagram बनाएंगे। तो relation में क्या बनेगा, इसका मीन्स क्या है आपके पास, जो relation होगा, relation में आपके पास ए कॉमा जो बी होगा, इसमें ए बी को डिवाइड करना चाहिए। मीन्स इसका मीन्स ये नहीं कि बी इज A is divided by B, इसका मीन्स है आपके पास B is divided by A. यहाँ आपके पास ऐसा ही होता है, आपके डिवाइड डिवाइड का साइन है, तो पेयर में हम कैसे लिखते हैं, A divides B, that is B is divided by A, ठीक है। तो जो हमारे पास relation होगा, relation में आपके पास कौन कौन से पेयर आएंगे, तो क्या वन टू को डिवाइड कर सकता है, कर सकता है। क्या वन वन को डिवाइड कर सकता है, कर सकता है। तो इस टाइप के आपके पास पेयर आएंगे। क्या फोर सिक्स को डिवाइड कर सकता है, नहीं कर सकता, तो ये वाला पेयर नहीं आएगा। क्या फोर ट्वेल्व को डिवाइड कर सकता है, कर सकता है, तो फोर ट्वेल्व आएगा। क्या आपके पास से क्या ट्वेल्व फोर आएगा, नहीं, ट्वेल्व फोर को डिवाइड नहीं कर सकता, लेकिन फोर ट्वेल्व को डिवाइड कर सकता है, तो ये वाला आएगा, ये वाला पार्ट नहीं आएगा। तो ऐसे आपके पास आप चाहें तो इसका relation आपके पास निकाल सकते हैं। मैं इसका डायरेक्टली hasse diagram बना रहा हूँ, आप डायरेक्टली क्या कीजिएगा, उसका relation बनाइएगा, फिर उसके बाद hasse diagram बना लीजिएगा, ठीक है। तो अब इसके पास hasse diagram कैसे बनेंगे, अब देखिए सबसे पहले क्या करना है कि सबसे लोएस्ट वैल्यू लेनी है वन, जो सबको डिवाइड करे। तो वन है जो सबको डिवाइड कर सकता है, two three four five six twelve, सबको, सॉरी फाइव नहीं है, one two three four six and twelve. तो सबसे पहले क्या ले लिया मैंने आपके पास वन, जो सबको डिवाइड करेगा, ठीक है। अब क्या वन टू को डिवाइड कर सकता है, कर सकता है, तो मैंने यहाँ पे ले लिया आपके पास टू, ठीक है। जो मैं आपके पास hasse diagram बनेगा, क्या बनेगा आपके पास लेवल वाइज, ठीक है। एक ही लेवल पे वो वाले एलिमेंट्स आएंगे जो आपस में एक दूसरे को डिवाइड नहीं कर सकते। तो इसका मीन्स क्या हुआ, अगर सिंपल सा इतना बनाया तो इसका मीन्स क्या हुआ, कौन कौन से पेयर हुए, one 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 two two two, यही पेयर हुए। तो इसका मीन्स है वन वन को डिवाइड कर सकता है, वन टू को डिवाइड कर सकता है, टू टू को डिवाइड कर सकता है, सही है, ठीक है। अब ऐसे ही देखते हैं, अब आया थ्री पे, अब थ्री से प्रीवियस वाले एलिमेंट्स देखेंगे, क्या टू थ्री को डिवाइड कर सकता है, नहीं, तो टू और थ्री आपके पास एक ही लेवल में आ जाएगा आपके पास थ्री, ठीक है। अब देखते हैं वन, क्या वन थ्री को डिवाइड कर सकता है, कर सकता है, तो आपके पास यहाँ इसके साथ कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इसका मीन्स क्या हो गया, वन थ्री को डिवाइड कर सकता है। अब आए फोर, फोर से हम प्रीवियस आएंगे तो देखते हैं आपके पास फोर आपके पास थ्री से आपके पास डिवाइड नहीं हो सकता। तो अगर मैं लेट सपोज पहले बोलूँ कि आपके पास अगर मैं फोर यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है, फिर आया उसके पीछे अगर मैं आपके पास आया टू, लेकिन टू आपके पास फोर को डिवाइड कर सकता है, टू क्या कर सकता है, फोर को डिवाइड कर सकता है। तो ये जो आपके पास लाइन बनेगी हॉरिजॉन्टल, तो जो मैंने आपके पास बोला था कभी भी हॉरिजॉन्टल लाइन नहीं बनती, तो फोर आपके पास यहाँ पे नहीं आएगा, डायरेक्टली क्या चले चले जाएगा यहाँ पे नेक्स्ट लेवल पे, ठीक है, क्योंकि टू फोर को डिवाइड कर रहा है तो मैंने क्या बना दिया कनेक्शन, ठीक है। इसका मीन्स क्या हो गया, टू फोर को डिवाइड कर रहा है। अब वन, वन भी आपके पास फोर को डिवाइड करता है, तो देखिए वन आपके पास टू को डिवाइड कर रहा है, टू फोर को डिवाइड कर रहा है, तो वन क्या कर रहा है आपके पास फोर को डिवाइड कर रहा है। वही क्योंकि आज जो आपका relation बनेगा एक्चुअली क्या होगा, वो partial order relation होगा, और उसमें आपके पास एक प्रॉपर्टी क्या होती है, ट्रांजिटिव, ठीक है। तो ये ट्रांजिटिविटी हो गया one two two four then one four, ठीक है। अब आए सिक्स पे, अब सिक्स को कौन कौन डिवाइड कर सकता है आपके पास, थ्री टू एंड वन, ठीक है। फोर नहीं करेगा तो फोर के उसी लेवल पे आ जाएगा हमारे पास सिक्स। अब थ्री सिक्स को कौन कौन डिवाइड कर सकता है, थ्री कर दिया, थ्री सिक्स को डिवाइड कर रहा है, वन भी सिक्स को डिवाइड कर रहा है, टू भी तो सिक्स को डिवाइड कर रहा है, तो इसके बीच में भी आपके पास एक लिंक होना चाहिए, एक लाइन होनी चाहिए। और जो ये लाइन दिख रहा है टू से वन, वन से थ्री, थ्री से आपके पास सिक्स, ये वाली आपके पास लाइन जो कनेक्शन है इसको हम नहीं बोलेंगे, ठीक है, कि ये टू और सिक्स को डिवाइड कर रहा है। इसके लिए हमको क्या बनाना पड़ेगा, एक और लाइन जो डायरेक्टली टू और सिक्स को कनेक्ट कर दी है। क्यों इसको हम क्यों नहीं बोलेंगे, क्योंकि टू फिर वन हमारे पास कभी भी hasse diagram में होगा तो हमें हमेशा क्या कहते हैं, काउंट हमेशा नीचे से ऊपर, कभी भी ऊपर से नीचे फिर नीचे से ऊपर ऐसे काउंट नहीं किया जाता। हमेशा क्या होगा, नीचे से ही ऊपर होगा, या वो जिगजैग के फॉर्म में हो, जैसे भी हो, लेकिन हमेशा नीचे से ऊपर लेवल के उसमें होगा, ऊपर से नीचे फिर नीचे से ऊपर नहीं होता, ठीक है। अब आया आपके पास ट्वेल्व, ट्वेल्व क्या कर सकता है, ट्वेल्व को वन टू थ्री फोर सिक्स सभी लोग डिवाइड कर सकते हैं, तो क्या कर दिया मैंने आपके पास ट्वेल्व को यहाँ बना दिया, ठीक है। उसको सिक्स भी डिवाइड कर सकता है तो सिक्स भी कनेक्ट हो गया, फोर भी डिवाइड कर सकता है तो फोर भी हो गया, तो ये क्या बन गया आपके पास hasse diagram, ठीक है। अब देखिए सिक्स भी ट्वेल्व को डिवाइड कर सकता है, फोर भी ट्वेल्व को डिवाइड कर सकता है, थ्री भी ट्वेल्व को डिवाइड कर सकता है, क्योंकि थ्री से सिक्स है, सिक्स से ट्वेल्व है, तो थ्री भी ट्वेल्व को डिवाइड कर सकता है, टू भी ट्वेल्व को डिवाइड कर सकता है और वन भी ट्वेल्व को डिवाइड कर सकता है, ठीक है ना। ऊपर की तरफ है आपके पास लाइन, तो ये हो गया आपके पास hasse diagram, ठीक है। तो आप इसका relation निकाल के देख सकते हैं, इसका relation और इसका relation आपके पास क्या होगा, आपके पास सेम आएगा। तो ये था आपके पास कि डायरेक्टली हमारे पास जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन से कैसे हम डायरेक्टली hasse diagram बना सकते हैं। अब देखते हैं आपके पास थर्ड क्वेश्चन। थर्ड में आपके पास सेट पहले से ही गिवन है, जो आपके पास ए है, इसमें आपके पास सेट की वैल्यू पहले से गिवन है थ्री फोर नाइन ट्वेल्व एटीन, ठीक है। जो इसके जो relation होंगे, relation में आपका डिवीजन है, means A is divided by B, me sorry A divides B, that is B is divided by A, ये वाला सिंपल होगा। मीन्स जो आपका relation होगा उसके अंदर जो पेयर होंगे ए कॉमा बी के फॉर्म में, तो कैसे होंगे, क्या टू टू होगा, होगा, ठीक है। क्या टू थ्री होगा, नहीं, क्योंकि टू थ्री को डिवाइड नहीं कर सकता। टू फोर होगा, फिर टू ट्वेल्व होगा और टू एटीन होगा। इस तरह से आपके पास क्या हो जाएंगे, आपके पास relation आपके पास बन जाएगा। हम क्या कर रहे हैं, डायरेक्टली shortcut method अपना रहे हैं कि डायरेक्टली कैसे किसी क्वेश्चन का हम डायरेक्टली hasse diagram बनाएं, ठीक है। कैसे बनेगा, सबसे छोटा क्या है आपके पास टू, तो सबसे पहले ले लिया हमने आपके पास टू, ठीक है, ठीक है। इसका मीन्स क्या हुआ, अगर मैं खाली सिंपल डॉट करता हूँ, इसका मीन्स क्या है, टू is related to to. क्या ये कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है, कर रहा है, क्योंकि टू टू को डिवाइड कर सकता है, ठीक है। अब आया आपके पास थ्री, क्या थ्री और टू डिवाइड हो सकता है, क्या मीन्स थ्री को टू डिवाइड कर सकता है, नहीं कर सकता। तो इसके ऊपर लेवल में जाने की जरूरत नहीं है, आपके पास एक ही लेवल में हम कर लेंगे तो सही हो जाएगा, ठीक है। और दोनों को कनेक्ट करने की जरूरत है नहीं।
कनेक्ट कर लेंगे तो उसका मीन्स क्या हो गया, टू को थ्री डिवाइड कर सकता है या थ्री को टू डिवाइड कर सकता है। तो अभी तक यही होगा। अब आया आपके पास फोर, फोर को कौन डिवाइड कर सकता है आपके पास टू, तो क्या कर दिया हमने टू के ऊपर आपके डाल दिया फोर और ये बना दिया लाइन, ठीक है। तो अभी तक का जो पेयर बनेंगे हमारे पास relation के अंदर कौन कौन से आएंगे, थ्री थ्री जो थ्री अपने आप को डिवाइड कर सकता है, टू टू जो टू अपने आप को डिवाइड कर सकता है, टू फोर एंड फोर फोर, यही आ जाएंगे relation के अंदर। अब है आपके पास नाइन, नाइन को कौन डिवाइड कर सकता है, खाली थ्री, तो नाइन हमने कर दिया यहाँ, ठीक है। वैसे हम ये relation अब देखा जाए तो क्या हो सकता है यहाँ पे थ्री नाइन एंड नाइन नाइन ये हो सकता है, ठीक है। अब आया आपके पास ट्वेल्व, अब ट्वेल्व को कौन कौन डिवाइड कर सकता है, ट्वेल्व को आपके पास टू एंड फोर ये दोनों डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। क्या नाइन डिवाइड कर सकता है आपके पास, नहीं, तो क्या मैं नाइन के यहाँ पे कर लूँगा आपके पास ट्वेल्व, नहीं, क्यों, क्योंकि फोर ट्वेल्व को डिवाइड कर सकता है, तो मैं फोर से अगर लाइन खींचूंगा आपका ट्वेल्व की तरफ तो ये क्या हो जाएगा हॉरिजॉन्टल, जो हॉरिजॉन्टल लाइन नहीं होता है, तो मैंने क्या कर दिया ट्वेल्व को इसके ऊपर बना दिया, ठीक है। अब कौन कौन उसको डिवाइड कर सकते हैं, टू एंड फोर, तो ये कर दिया आपके पास, ठीक है। लेकिन आपके पास क्या है, आपके पास थ्री भी आपके पास ट्वेल्व को डिवाइड कर सकता है, क्या कर सकता है, थ्री भी आपके पास ट्वेल्व को डिवाइड कर सकता है। तो नॉर्मली क्या करेंगे, थ्री से भी डायरेक्टली हम ट्वेल्व को एक लाइन खींच देंगे, क्या करेंगे, थ्री से भी हम डायरेक्टली लाइन खींच देंगे। टू भी करता है, लाइन हो गया two two four and four two twelve, इसका मीन्स टू टू ट्वेल्व, फोर से भी ट्वेल्व एंड थ्री से भी ट्वेल्व। क्या नाइन करता है, नहीं करता, तो उसको ऐसे ही छोड़ दिया। अब आया आपके पास एटीन, तो एटीन को क्या कर दिया आपके पास यहाँ। अब एटीन को कौन कौन डिवाइड करता है आपके पास, नाइन भी करता है तो कर दिया, थ्री भी करता है तो आपके पास ट्रांजिटिविटी है, थ्री से नाइन, नाइन से एटीन, इसका मीन्स है थ्री टू एटीन, ठीक हो गया। और इसके बाद टू भी करता है आपके पास डिवाइड, तो क्या करेंगे हम टू और एटीन को भी हम आपके पास ज्वाइन कर लेंगे, मीन्स टू भी एटीन को ज्वाइन मीन्स डिवाइड करता है। क्या फोर आपके पास एटीन को डिवाइड करता है, नहीं करता, तो उसके पास कोई भी आपके पास लाइन नहीं है, ठीक है। ये आपके पास हो गया फोर और ये हो गया आपके पास ट्वेल्व, कि ट्वेल्व भी आपके पास एटीन को डिवाइड नहीं करता, तो ये क्या बन गया आपके पास इस क्वेश्चन का hasse diagram थर्ड वन का, ठीक है। तो ऐसे ही आपके पास बहुत सारे क्वेश्चंस आएंगे, अलग अलग आपके पास कंडीशंस आएंगी, अलग अलग सेट्स होंगे, तो आपको नॉर्मली क्या करना है कि इस मेथड को देखना है, दो चार चीज़ें आपके पास देखनी है, इसमें ट्रांजिटिविटी होनी चाहिए, आपके पास जो हॉरिजॉन्टल लाइन है वो कभी भी नहीं होनी चाहिए। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, आप किसी भी कोई भी हो आपके पास क्वेश्चन, उसका hasse diagram आप बना सकते हैं।